प्रेम से बोलिए स्री सत्य नारायन भगवान की जै आज भादरपद मांस की पोणिमा तीती है 29 सितंबर 2023 और दिन शुक्रवार है तो भादरपद मांस की पोणिमा पर आज आप सुनने वाले हैं स्री सत्य नारायन भगवान की कथा एक समय की बात है नैमिशा रन्य दिर्थ में शौनकादी 88,000 रिशियों ने स्री सूती जी से पूछा हे प्रभु इस कल्यूग में वेद विद्यारहित मनुश्यों को प्रभु भक्ति किस प्रकार मिल सकती है तथा उनका उद्धार कैसे होगा हे मुनिश्रेष्ट कोई ऐसा तप बताईए जिससे थोड़े समय में ही पुन्य मिले और मनोवांचित फल भी मिल जाए इस प्रकार की कथा सुनने की हम इच्छा रखते हैं सर्व सास्त्रों के ग्याता स्री सूत जी बोले हे वैश्णों में पूचे आप सभी ने प्राणियों के हित की बात पूची है इसलिए मैं एक ऐसे स्रेष्ट व्रत को आप लोगों को बताऊंगा जिसे नारज जी ने लक्षमी नारायन जी से पूचा था और लक्षमी पती ने मुनि स्रेष्ट नारज जी से कहा था आप सब इसे ध्यान से सुनिए एक समय की बात है योगी राज नारज जी दूसरों के हित की इच्छा के लिए अनेकों लोकों में घूंगते हुए मृत्यू लोक में आप पहुँचे यहां उन्होंने अनेक योणियों में जन में प्राया सभी मनुश्यों को अपने कर्मों द्वारा अनेकों दुखों से पीडित देखा उनका दुख देखकर नारत जी सोचने लगे कि कैसा यतन किया जाए जिसके करने से निश्चित रूप से मानुव के दुखों का अंत हो जाए इसी विचार पर मनन करते हुए वह विश्णू लोक में गए और वहाँ पर वह देवों के इश्च नारायन की स्तूती करने लगे जिनके हाथों में शंक, चक्र, गदा और पद्म थे और गले में वर्माला पहने हुए थे स्तूती करते हुए नारत जी बोले हे भगवान आप अत्यंत शक्ती से संपन्न है मन तथा वाणी भी आपको नहीं पा सकती है निर्बुण स्वरूप स्रिष्टी के कारण भगतों के दुख को दूर करने वाले हैं आपको मेरा नमस्कार है नारत जी की स्तूती सुनकर भगवान विश्णू बोले हे मुनिश्रेष्ट आपके मन में क्या बात है आप किस काम के लिए पधा रहे हैं उसे निशंग को छोकर कहो इस पर नारत मुनी बोले कि हे प्रभु मृत्यू लोग में अनेक योनियों में जन्मे मनुष्य अपने कर्मों के द्वारा अनेकों दुखों से दुखी हो रहे हैं हे नात आप मुझ पर अगर दया रखते हैं तो कि वो मनुष्य थोड़ी प्रयास से ही अपने दुखों से कैसे चुटकारा पा सकते हैं भगवान श्री हरी बोले हे नारद मनुष्यों की भलाई के लिए तुमने बहुत अच्छी बात पूची है जिसके करने से मनुष्य मुह से चूट जाता है वह बात मैं तुमसे कहता ह हूं तुम ध्यान पूर्वक सुनो श्री सत्यनारण भगवान का यह वरत अच्छी तरह विधान पूर्वक करके मनुष्य तुरंत ही यहां सुख बोग कर मरने पर मोक्ष को प्राप्त करता है श्री हरी के वचन सुनकर नारद जी बोले कि उस वरत का फल क्या है और उसका व मानों को भक्ति और श्रद्धा के साथ शाम को श्री सत्यनारण की पूजा धर्म परायन होकर ब्राम्भणों और बंधू के साथ करनी चाहिए भक्ति भाव से ही नैवेद्य केले का फल घी दूद और गेहूं का आटा सवाया ले गेहूं के स्थान पर साथी का आटा शक्कर तथा गुड लेकर और सभी भक्षन योग्य पदार्थों को मिलाकर भगवान का भोग लगाएं ब्राम्भणों सहित बंधू बांधू को भी भोजन कराएं इसके बाद स्वयम भोजन करें भजन कीर्थन के साथ भगवान की भक्ति में लीन हो जाएं इस तरह से सत्यनारण भगवान का यह व्रत करने पर मनुष्य की सारी इच्छाएं निस्चित रूप से पूरी होती हैं इस कलीकाल में आर्थात कल्यूग में मृत्यू लोक में मोक्ष का यही एक सरल उपाय बताया गया है भगवान श्री हरिविष्णू ने कहा यह सत्यनारायन व्रत सभी प्रक फिरोक में यह सबसे छोटा सा उपाय है इस प्रकार स्री सत्यनारायन व्रत का दूसरा अध्याय श्री शूत जी बोले हे विजो अब मैं पुना पुर्वकाल में जिसने इस सत्यनारायन व्रत को किया फा उसे भलिभानी विस्तार पुर्वक कहूंगा आप सब ध्यान पुर भूक और प्यास से व्याकूल होकर वह प्रती दिन प्रिथ्य युपर भटकता रहता था। ब्राम्वणों से प्रेम गघ्वान ने उस दुखी ब्राम्वण को देख कर ब्रिध्य प्राम्वण का रूप धरन करके ओस द्विजिस से आदर–पूर्वक पूछा। हे विप्र प्रती दिन अत्यन्त दुखी होकर तुम किसलिए प्रितियुपर ब्रह्मन करते रहते हो। हे द्विजिस्रेश्ट यह सब बतलाओ मैं सुनना चाहता हूँ। ब्रामःण बोला हे प्रभो मैं अत्यन्त दरिद्र ब्रामःण हूँ और भिक्षा के लिए ही प्रितियुपर घूमा करता हूँ। यदि मेरी इस दरिद्रता को दूर करने का आप कोई उपाय जानते हूँ तो क्रिपा पुर्वक बतलाइए। वृद्र ब्रामःण बोला हे ब्रामःण देव सत्तनारान भगवान विष्णू अभिष्ठ फल को देने वाले हैं। विप्र तुम उनका उत्तम वरत करो जिसे करने से मनुष्य सभी दुखों से मुक्त हो जाता है। व्रत के विधान को भी ब्रामभण से यतन पुर्वक कहकर व्रिध्य ब्रामभण रूपधारी भगवान विश्णु वहीं पर अंतरध्यान हो गये। व्रिध्य ब्रामभण ने जैसा कहा है उस व्रत को अच्छी प्रकार से वैसे ही करूँगा। यह सोचते हुए उस ब्रामभण को रात में नीद भी नहीं आई। अगले दिन प्रतहकाल उड़कर सत्यनारायन का व्रत करूँगा ऐसा संकल्प करके वह ब्रामभण भिक्षा के लिए चल पड़ा। उस दिन ब्रामभण को भिक्षा में बहुत साधन प्राप्थ हुआ। उसी धन से उसने बंधु बाधवों के साथ भगवान सत्यनारायन का व्रत किया। इस व्रत के प्रभाव से वहस्रेष्ट ब्रामभण सभी दुखों से मुक्त होकर समस्त संपत्यों से संपन्न हो गया उस दिन से लेकर प्रत्यक महीने उसने यह व्रत किया। इस प्रकार सत्यनारायन भगवान के इस व्रत को करके वह समस्त पापों से मुक्त हो गया। और उसने दुरलब मुक्षपद को व्राप्त किया। हे विप्र प्रिथ्वी पर जब भी कोई मनुष्य स्री सत्यनारायन का व्रत करेगा उसी समय उसके समस्त दुख नश्ठ हो जाएंगे हे ब्राम्हणों इस प्रकार भगवान नारायन ने महात्मा नारत जी से जो कुछ कहा वह मैंने सब आप लोगों से कह दिया आगे अब और क्या कहूं तब ब्राम्हण बोले हे मुने इस प्रित्वी पर उस ब बार वहद्विज शेष्ट अपने धन संपत्ति के अनुसार बंधु बांधवों तथा परिवार जनों के साथ व्रत करने के लिए उद्यत हुआ इसी बीच में एक लकड़हारा वहां आया और लकड़ी बाहर रखकर उस ब्राम्हण के घर गया प्यास से व्याकूल वह लक जो सभी मनोर्थों को प्रदान करने वाला है उसी के प्रभाव से मुझे यह सब महां धन धान्य आदी प्राप्त हुआ है जल पीकर तथा प्रसाद ग्रहेंड करके वह लकड़हारा नगर चला गया सत्तनारायण देव के लिए मन से ऐसा सोचने लगा कि आज लकड़ी संपन्न लोग रहते थे उस दिन उसने लकड़ी का दुगना मुल्य प्राप्त किया इसके बाद प्रसन्न ह्रिदय होकर वह पके हुए केले का फल शक्कर घी दूद और गेहु का चुरुण सवाया मात्रा में लेकर अपने घर आया तत्पस्चात उसने अपने बंधु करके अंत में सत्यपूर अर्थात वैकुंठ लोग चला गया इस प्रकार भगवान सत्यनारायन की कथा का दूसरा अध्याय समाप्त हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान की जय सत्यनारायन व्रत की कथा का तीसरा अध्याय श्री सूत जी बोले हे स्रेश् देवाले जाता और ब्रामणों को धन दे कर संतुष्ट करता था। कमल के समान मुखवाली उसकी धर्मपत्नी शीला विनय एवं सौंदर्य आदि गुणों से संपन्न तथा पती परायना थी। राजा एक दिन अपनी धर्मपत्नी के साथ भद्रशीला नदी के तट पर स्रिस्तत्नारायन का व्रत कर रहा था। उसी समय व्यापार के लिए अनेक प्रकार की पुष्कल धनरासी से संपन्न एक साधु नाम का बनिया वहां आया। भद्र सीला नदी के तट पर नाव को स्थापित करके और राजा के समीप गया और राजा को उस वरत में दिक्षद देख कर विनपुरोग पूछने लगा साधू ने कहा हे राजन आप भक्ति युक्त चित्त से यह क्या कर रहे हैं कृपिया यह सब मुझे भी बताईए मैं इ मादर पुर्वक कहा हे राजन इस विशय में आप मुझे सब कुछ विस्तार से बतलाईए आपके कतना नुसार मैं यह व्रत और पूजन अवश्य करूंगा मुझे भी कोई संतान नहीं है इससे अवश्य ही संतान प्राप्त होगी ऐसा विचार कर वह व्यापार से निवरि करूंगा इस प्रकार उस साधू ने अपनी भार्या लीलावती से कहा एक दिन उसकी लीलावती नाम की सती साध्वी भार्या पती के साथ आनंद चित्त से रितु कालिन धर्माचरण में प्रवित हुई और भगवान श्री सत्यनारयन की ग्रिपा से उसकी वह भार्या लापती हुई और शुक्लपक्ष के चंद्रमा की भाति यानि दिन प्रति दिन वह कन्या बढ़ने लगी उस कन्या का नाम कलावती रखा गया इसके बाद एक दिन लीलावती ने अपने पती से मधुर्वाणी में कहा आप पुर्व में संकल्पित श्री सत्यनारयन के व्रत को क्यों नहीं कर रहे हैं साधू बोला हे प्रिये इसके विवाह के समय में यह व्रत करूंगा इस प्रकार अपनी पतनी को भली भाति आस्वस्त करके वह व्यापार करने के लिए नगर की उर्च लगया इधर कन्या कलावती अपने पिता के घर में व्रिद्धी को प्राप् उसकी आग्या प्राप्त करके दूत कांचन नामक नगर में गया और वहां से एक वणिक का पुत्र लेकर आया। कुछ समय के पस्चात अपने व्यापार कर्म में कुशल वह साधू बनिया काल की प्रेरणा से अपने दामाद के साथ व्यापार के लिए समुद्र के समी पिस्तित रत्नसारपुर नामक सुंदर नगर में गया और अपने श्री संपन्न दामाद के साथ वहां व्यापार करने लगा उसके बाद में दोनों राजा चंद्रिकेतु के रमणिय नगर में गए उसी समय भगवान श्री सत्यनारायन ने उसे भश्ट प्रतिज्य देखकर इसे दारोण कठिन और महान दुख प्राप्थ होगा यह श्राप दे दिया एक दिन एक चोल राजा चंद्रिकेतु के धन को चुरा कर वहीं आया जहां दोनों वणिक स्थित थे वह अपने पीछे दोडते हुए दूतों को देखकर भैभीत चित से धन वहीं छोड़कर शीग्रही छिप गया इसके बाद राजा के दूत वहां आ गये जहां वह साधू वणिक था और वहां राजा के धन को देखकर वे दूत उन दोनों वणिक पुत्रों को बांध कर ले आए और हर्स पुर्वक दोडते हुए राजा से बोले हे प्रभो हम दो चोर पकड कर लाए हैं देखकर आप आग्या दे राजा की आग्या से दोनों शीग्रही द्रिड़ता पुर्वक बांध कर बिना विच में जो सारा का सारा धन था वह चोर चुरा ले गया लीलावती शारिडिक तथा मानसिक पीडाओं से युक्ट भूख और प्यास से दुखी अन्य की चिंता में दरदर भटकने लगी कलावती कन्या भी भोजन के लिए इधर उधर प्रति दिन घूमने लगी एक दिन भूख से पीडित कलावती एक ब्रामभण के घर गई वहां जाकर उसने स्री सत्य नारायन के व्रत और पूजन को देखा वहां बैटकर उसने खथा सुनी और वर्दान मांगा इसके बाद प्रसाद ग्रहन करके वह कुछ रात होने पर घर गई माता ने कलावती कन्या से प्रेम की भारिया व्रत को करने को उद्यत हुई और प्रसन्न मन से उस साध्वी ने बंधू बांधों के साथ भगवान श्री सत्य नारायन का व्रत किया तथा इस प्रकार प्रातना की हे भगवन आप हमारे पती एवं जामाता के अपराद को छमा करें वे दोनों अपने घर शीक् और वह सारा धन भी दे दो जो तुमने उनसे इस समय ले लिया है अन्य था राज्य धन एवं पुत्र सहित तुम्हारा सर्वनास कर दूँगा राजा से स्वपन में ऐसा कहकर भगवान चत्यनारान अंतरध्यान हो गए इसके बाद प्रतहकाल राजा ने अपने सभासदों क बंधन मुक्त करके राजा के सामने लाकर विनैपुर्वक बोले है महाराज बेड़ी बंधन से मुक्त करके दोनों वडिक पुत्र लाए गए हैं इसके बाद दोनों महाराज दोनों इस्के के हुए भै विवल हो गए और कुछ पोल न सके राजा ने वणिक पुत्रों को देखकर आदर पुर्वक कहा आप लोगों को प्रारब्दवस यह महांदुख प्राप्थ हुआ है इस समय अब कोई भै नहीं है राजा ने वस्त्र अलंकार देकर उन दोनों वणिक पुत्रों क को संतुष्ट किया तता सामने मुलाकर वाणी द्वारा अत्यधिक आनंदित किया और पहले जो धन लिया था उसे दुगना करके दिया उसके बाद राजा ने पुनह उनसे कहा हे साधो अब आप अपने घर को जाए राजा को प्रणाम करके दोनों महावैश्यों ने अपने घर की ओर प्रस्थान किया इस प्रकार स्री सत्यनारायन भगवान की कथा का तीसरा अध्याय समाप्त हुआ तो प्रेम से बोलिए स्री सत्यनारायन भगवान की जै सत्यनारायन व्रत की कथा का चौथा अध्याय श्री सूती जी बोले साधू बनिया मंगला चरण करके और ब धन के मद में चूर होकर दोनों महाजनों ने अवहेलना पुर्वक हसते हुए कहा हे दंडी सन्यासी क्यों पूछ रहे हो क्या कुछ मुद्रा लेने की इच्छा है हमारी नाव में तो लता और पत्ते आधी भरे हैं ऐसी निश्चुर वाणी सुनकर सत्तना रायन वेश्धारी स्री दंडी बोले तुम्हारी बात सच हो जाए ऐसा कहकर दंडी सन्यासी का रूप धारन किये हुए भगवान कुछ दूर जाकर समुद्र के समीप बैठ गए दंडी के चले जाने पर नित्यक्रिया से निवित होकर उत्री हुई अर्थात जल में उपर की और उठी हुई न करते हैं दंडी ने श्राब दे दिया है इस स्थिती में वे ही चाहें तो सब कुछ कर सकते हैं इसमें संसय नहीं है अतह उन्हीं की शरण में चलें वहीं जाकर मन की इच्छा पुर्ण होगी दामाद की बात सुनकर साधू बनिया उनके पास गया और वहां दंडी को देखक उसने भक्ति पुर्वक उन्हें प्रणाम किया तथा आदर पुर्वक कहने लगा आपके सम्मुख मैंने जो कुछ कहा है वह असत्य भासन रूप अपराद किया है आप मेरे उस अपराद को छमा करें ऐसा कहकर बारम बार प्रणाम करके वह महान शोक से व्याकुल हो गया द स्थित पूरा तथा उसकी आप रक्षा कीजिए उस बनिया कि भक्ति-युक्त वाणी सुनकर भग्वान जनारदन सन्तुष्ठ हो गयए भगवान-हरी उसे अभिष्ट वरप्रदान करके वही अंसरध्यान होगां उसके बाद वह साधू अपनी नौका में चढ़ा और उसे धन धाने से परिपुरुन देखकर भगवान सत्यदेव की क्रिपा से हमारा मनोरत सफल हो गया ऐसा कहकर स्वजनों के साथ उसने भगवान की विधिवत पूजा की भगवान स्री सत्यनाराण की क्रिपा से वह को प्रेतन पुरुवक संभाल कर उसने अपने देश के लिए प्रस्थान किया साधू बनिया ने अपने दामाद से कहा वह देखो मेरी रत्न पुरी नंगरी दिखाई दे रही है इसके बाद उसने अपने धन के रक्षक दूत को अपने आगमन का समाचार देने के लिए चोड़ कर प्रणाम किया तथा उसकी अभिष्ट बात कही सेट जी अपने दामाद तथा बंधु वर्गों के साथ बहुत सारे धन्धाने से संपन्न होकर नगर के निकट पधार गए हैं दूद के मुख से यह बात सुनकर वह अति आनंदित हो गई और उस साध्वी ने श्री चल पड़ी इससे भगवान सत्तनारायन रुष्ट हो गए और उन्होंने उसके पती को तथा नौका को धन के साथ हरण करके जल में डुबो दिया इसके बाद कलावती कन्या अपने पती को ना देखकर महान शोक से रुदन करती हुई प्रिथिव पर गिर पड़ी नाव का अदर्शन तथा कन्या को अत्यंत दुखी देखकर भैभीत मन से साधू बनिया ने सोचा यह क्या आश्चरी हो गया नाव का संचालन करने वाले भी सभी चिंतित हो गए तदनंतर्वा लीलावती भी कन्या को देखकर विवल हो गई और अत्यंत दुख से विलाप करती वह स्वजनों के साथ विलाप करने लगी और कलावती कन्या को गोद में लेकर रोने लगी कलावती कन्या भी अपने पती के नश्ट हो जाने पर दुखी हो गई और पती की पादुका लेकर उनका अनुगमन करने के लिए उसने मन में निश्चे किया कन्या के इस प्रकार के आचरन को देखकर भारिया सहित वह धर्मग्य साधु बनिया अत्यंत सोक संतप्त हो गया और सोचने लगा या तो भगवान सत्यनाराण नहीं अपरण किया है अत्वा हम सभी भगवान सत्यदेव की माया से मोहित हो गये हैं अपनी धन शक्ती के अनुसार मैं श्री भगवान सत्यनाराण की पूजा करूंगा सभी को बुला कर इस प्रकार कहकर उसने अपने मन में इक्षा प्रकट की और बारंबार भगवान सत्यदेव को दंडवत प्रणाम किया इससे दीनों के परिपालक भगवान सत्यदेव प्रस तो हे साधु बनिया, तुम्हारी पुत्री पती को प्राप्त करेगी, इसमें कोई संसे नहीं है। कन्या कलावती भी आकाश मंडल से ऐसी वाणी सुनकर शीग्रही घर गई, उसने प्रसाद ग्रहन किया, पुनह आकर स्वचनों तथा अपने पती को देखा। तब कलावती कन्या ने अपने पिता से कहा, अब तो घर चलें, विलंब क्यों कर रहे हैं। पाचवा अथ्याय पुजन के बाद सभी गोपगण भगवान का प्रसाद राजा के समीब रखकर वहां से लोट आए। और इच्छा नुसार उन सभी ने भगवान का प्रसाद ग्रहन किया। इधर राजा को प्रसाद का परिद्याक करने से बहुत दुप्राप्त हुआ। उसका संपुर्ण धन, धान्य एवं सभी सौ पुत्रनश्ट हो गए। राजा ने मन में यह निश्चय किया कि अवश्य ही भगवान सत्यनारायन ने हमारा नाश किया है। इसलिए मुझे वहां जाना चाहिए वहां स्री सत्यनारायन भगवान का पूजन हो रहा था। ऐसा मन में निश्चय करके वह राजा गोपगड़ों के समीब गया। और उस स्री शूति जी कहते हैं जू व्यकति इस परम-दुर्लब्शी सत्यनाराण व्रत को करता है और पुन्य मईू तथा फ़ल-प्रदाइनी भगवान की कथा को भक्ति युकत होकर सुनता है। करके अंत में सत्यपूर वैकुंठ लोग को प्राप्त करता है हे ब्राम्भनों इस प्रकार मैंने आप लोगों से भगवान सत्यनारायन के व्रत को कहा जिसे करके मनुसी सभी दुखों से मुक्त हो जाता है कलियूग में तो भगवान सत्यदेव की पूजा विशेश पूर्वलोक में जिन लोगों ने भगवान सत्यनारायन का व्रत किया था उसके अगले जन्म का वृतांत कहता हूं आप लोग श्रद्धा पुर्वक सुनिए महान प्रग्या संपन्य सतानंद नाम के ब्रामण सत्यनारायन व्रत करने के प्रभाव से दूसरे जन्म में जिन्हों ने श्री रंगनाथ जी की पूजा करके अंत में व्यकुंठ लोग को प्राप्त किया इसी प्रकार धार्मिक और सत्यवरती साधू पिछले जन्म के सत्यवरत के प्रभाव से दूसरे जन्म में मोर्ध्वज नामक राजा हुआ उसने आरे से चीर कर अपने पुत् करके व्यकुंठ लोग को प्राप्त हुए जो गोपगंड थे वे सब जन्म जन्मांतर में व्रज मंडल में निवास करने वाले गोप हुए और सभी राक्षसों का संगहार करके उन्होंने भी भगवान का शाश्वत धाम गो लोग प्राप्त किया तो प्रेमजी बोलिए श स्वामी जय लक्ष्मी रमडा सत्यनारायड स्वामी जन्पातक हरडा ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा रत्न जडित सिंहासन अद्भुत छविराजे नारद करत निराजन घंटा ध्वनी बाजे ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा प्रकट भये कली कारण द्विज को दरश दियो बुढो ब्राम हड बने करे कंचन महल कियो ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा दुर बल भील कठारो जिन पर क्रिपा करी चंद्र चूड एक राजा दिन की विपति हरी ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा वैश्य मनुरत पायो श्रद्धात जदीनी सोफल भोग्यो प्रभुजी फिरस्तुती कीनी ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा भाव भक्ति के कारण चिन चिन रूप धर्यो श्रद्धात जारण कीनी तिन को काज सर्यो ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा ग्वाल बाल संग राजा वन में भक्ति करी मन वांचित फल दीनो दीन दयाल हरी ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा चड़त प्रसाद सवायो कदली फल मेवा धूप दीप तुलसी से राजी सत्य देवा ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा श्री सत्य नाराणजी की आरती जो कोई नरगावे रिद्धे सिद्धे सुख संपती सहज रूप पावे ओम जय लक्ष्मी रमडा स्वामी जय लक्ष्मी रमडा प्रेम से बोलिए श्री सत्य नाराणजी भगवान की जय और हां वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए चैनल पर पहली बार आए हैं अच्छी लगी है अगर आज की वीडियो आपको तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजे मिलती हूं आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार